नमस्कार, Maths for Olympiad series की ये पांचनी वीडियो है और इस वीडियो में जो हमने प्रस्नल चुना है वो ये है if a raised to the power a is equal to 8 raised to the power square root of 2 then a raised to the power 2 is equal to what यदि a का घात a है इसका बराबर है 8 का घात square root of 2 तो a square बराबर क्या होगा तो आईए इसे solve करके देखते हैं क्या आता है a raised to the power a is equal to 8 raised to the power square root of 2 अब यहा हम देख रहे हैं कि इस 8 को हम इस तरह से भी लिख सकते हैं a square root of 8 और यह घात में हम ऐसा लिख सकते हैं तो यह is equal to 8 हो जाएगा ऐसा हो सकता है बिलकुल तो आईए इसा ही लिखते हैं यह a का exponent a हो गया और यह यहां हम इसको इस तरह से लिखते हैं अब यह यहां पर exponent root 2 है तो इसको हम मजला वाला bracket मिडल ब्रैकेट के ऊपर ऐसा ले सकते हैं यह इस तरह से हो गया है आप देखिए एक exponent का law है a raised to the power m और जो whole का जो power है वो m है तो यह ऐसा हो सकता है a raised to the power m into m आपको याद होगा यह law तो इसको अब हम यहां पर apply करेंगे तो यह हो जाएगा square root of 8 raised to the power 2 into root 2 clear है यह शलिए अब हम इसको ऐसा भी लिख सकते हैं आप को और कीजिए यह जो 2 है ना यह 2 square 2 हम इसको ऐसा लिख सकते हैं square root of 4 क्योंकि 4 का जो हम square root निकालते हैं तो 2 आता है तो 2 को हम इस तरह से लिख सकते हैं तो यहां पर हो गया हमारा square root of 4 into square root of 2 चलिए यहां तक clear है अब इसको अब यहां पर लिख रहे हैं अब एक सीज और देखिए एक और हमारा जो square root का जो rule है square root of 4 into square root of 2 इसको हम इस तरह से लिख सकते हैं square root of 4 into 2 ऐसा हो गया तो यह क्या हो गया square root of 8 तो यहां पर हमारा आ जा रहा है square root of 8 raised to the power square root of 8 आप यहां पर देखिए a raised to the power a square root of 8 raised to the power square root of 8 आप यहां पर गौर कीजिए यह is equal to sign के left और right होता है किसका left side और right side equal होता है तो यह और यह यह equal है आप गौर कीजिए यह और यह equal है और साथ ही साथ इसका base भी equal है मैं इसे फिर से दोरा रहा हूँ इसका to sign का अर्थ ही होता है कि इसका left और right equal है ठीक है तो आप यहां देखिए यह का यह जो गहात है वो a है और यहां root 8 का गहात भी root 8 ही है तो दोनों बिल्कुल सेम आ रहा है तो इसका left क्या है यह क्या implies कर रहा है कि a is equal to square root of 8 और और इससे हमें मिल जा रहा है that implies a square square to square root raised to the power 2 या square root का square तो square root का square क्या होगा 8 होगा तो देखिए यह square का हमारा जो value है वो आ गया है 8 तो यह वाला c number कर सही होगा आसा है कि यह प्रस्न जो मैंने आपको समझाया वह आपके समझ में आगया होगा धन्यवाद जो आपके समझाया है कर दो आपके समझाया है झाल झाल